नवश्कार आप देखे रे निउस 29 इंडिया मैं हूँ साक्षी आये निज़े डालते हैं अभी किता ज़क अपर उपर सुधर्शन गुपता की टोपी जन संपर के दौरान हवा में ओड़ी कारिकर ताउन ने लगाय जम कर ठाउगे हर वक्त सिर्फ पर रहने वारी टोपी एक हार फूल की माला पहनाते वक्तो भी मुख्यवेंदी शिवरा सिंग चुहान के इंदोरा अगमन पर उनसे मिलने पहुती ट्विंकल दागरे की मा और बहने सुधर्शन गुपता जब दीश करोतिया पर लगाय गंभी रारो जिसके सिर्फ से कभी टोपी नहीं उतरती जो कारिकर्टाओं के बीच हमीशा टोपी पहन कर गुंते हैं यहां तक कि उनकी पहचान ही टोपी से है ऐसे में स्वागत सतकार के वक्त एक हार ने उनकी टोपी जमीन पर गिरा दी यह नजारा देखने के बाद कोई भी अपनी हसी नहीं रोप पाया हम बात कर रहे हैं इंदौर विधानसवा शेत क्रमांग एक के भाजपा पित्याशी और वर्तमान में भाजपा विधायक सुदर्शन गुपता की जनसंपर के दोरान स्वागत सतकार के समय उनकी टोपी हार पहनाते वक्त गिर गई इंदौर के विधानसवा शेत क्रमांग एक से भाजपा पित्याशी सुदर्शन गुपता की टोपी को लेकर कई कहानिया फ्रशलित है और इन किसों में ये बात भी शुमार है कि वे घर की चार दिवारी के अलावा अपनी टोपी कभी नहीं उतारते हाला कि ये बात अलग है कि उनके घर में कारिकर्टाओं या मीडिया हो तो वे चार दिवारी में भी टोपी पहने दिखाई देते हैं लेकिन उनकी टोपी सरे राग एक हार में गिरा दी जनसंपर के दोरान एक कारिकरता ने सुदर्शन गुपता को फूलों की माला पहनाई जिसके बाद हवा और भीर के सहरे उनकी टोपी उनसे दूर चली गई यह नजारा देख कारिकरता ने भी जमकर ठाके लगाए उनकी टोपी तो दुबारा सिर्पर आ गई लेकिन कारिकरता ने भी बहुत देर तक हसी नहीं रुकी फिलाल तेजी से वारेल हो रहे इस वीडियो को देख हर कोई है वधान सबाचुनाव को देखते हुए सभी पार्टी के प्रतियाशियों के समर्थर में नेता और मंत्रियों की पूरे प्रदेश में भाग दौर चल रही है इसी को लेकर मध्यपिदेश की मुख्यमंत्री शिवरात सिंग चुहान बिंदौर आये थे इस बात की खबर जैसे ही दो साल से लापता युप्ती ट्विंकल डागरे की मा को लगी वो मुख्यमंत्री से मिलने के लिए पहुँच गई हाला कि उन्हें मिलने नहीं दिया गया इसके बाद ट्विंकल की मा और उनकी बहन आप रोशित हो गई और सभी को खरी खुटी सुनाए इंदौर की कुश्वान अगर में मुख्यमंत्री शिवरात सिंग चुहान भाजपा के पक्ष में चुनावी सभा के लिए पहुच दे मुख्यमंत्री से मिलने और अपनी बेटी को वापस लेने के अपील करने के लिए दो साल से लापता युप्ती ट्विंकल डागरे की मा भी पहुचे थी लेकिन उन्हें सीम से मिलने नहीं दिया गया इस पर वो और उनकी दूसरी बेटी अप रोशित हो गई और जमकर हंगामक करते हुए नारे बाजी शुरू कर दी गौर्दलब है कि ट्विंकल के लापता होने को लेकर शुरू से उसके परिशन एक भाज़पा नेता पर आरोप लगा रहे हैं मीडिया से चर्चा में ट्विंकल की मा ने भात्पर प्रत्याशी सिजरेशन गुपता और जग्दीश करोतिया पर गंबीर आरोप लगा है बिजनावर के जीला कारागार जेल में बंद कैदियों के लिए जेला ने कंप्यूटर सेंटर खोला है इस सेंटर का उठ्गाटन डिय मेटल कुमार राय में किया इस मौके पर एक प्रत्योगिता का आयजन किया लिया इस आयजन में कैदियों ने बढ़ चर कर हिस्ता लिया प्रत्योगिता के माध्यों से कैदियों का भारी उपसा वर्दन हुआ रसी, खीच, रंगोली, कबड़ी और दान सहीत कहीं प्रत्योगिताओं में कैदियों ने हिस्ता लिया इस अब सब पर जीला जेन के जेलर और डीम बिजनोर इस आयशन में मौजूद रहे इसके बाद बंदियों को उनकी कला के लिए प्रत्ता हित कर उन्हें पुरुसकार देकर समानित किया गया बिर रिपोर्ट, न्यूस 29, इंडिया आपसलोत मेरी बाद, कहां दुन्दोगे इस शहर में जब तो माधी आप जो वेस्ते हो ताम, आपसलोत मेरी बाद, कहां दुन्दोगे इस शहर में जब तो माधी आप जब शारी उन्या सुझाती है, अव्त बाजी हो जाती है, अव्त बाजी हो जाती है, अव्त बाजी ये विद्यास कउचा लगी ये बाजी आज जन्पद कारागार में रिबिन खेल प्रतियोगीताएं और इसके साथ ही कल्चरर प्रतियोगताओं का जो है कारिक्रम हुआ है और इस आउसर पर मैंने देखा कि जो जेल के बंदी हैं उन्होंने बड़े उत्सास इन प्रतियोगताओं में भाग लिया और बहुत ही अस्तरीय प्रदर्शन उन्होंने किया है और इस प्रकार के सकारात्मक कारिक्रम करने से इन बंदीयों के अंदर भी एक सकारात्मक कुर्जा का संचार होता है उनमें उटसा आता है और इस प्रकार के कारिक्रम हमेशा होते रहने चाहिए और मैं बहुत प्रसंद हो कि हमारे जेल के सुप्रेडिनेंट साहब और उनकी पूरी टीम ने इस प्रत्योगता को बहुत अच्छे तरीके से संपारित किया बिजनौर महत्मा विदूर कुटी गंगा तड़ पर पूरी तरह तंबु का शहर बढ़ चुका है ट्रेक्टर ट्रॉली वो भैसा बग्गी से शदालू के काफिले मेले में बहुच रहे हैं रात और दिन शदालू को काफिला अना चारी है वही योगी सरकार के अदेश अनुसार शदालू की सुरक्षा के करें पिजाम भी किये गए हैं प्रशासन ने मेले की कतिविधियों पर नज़र रखने के लिए 12 CCTV कैमरे लगाये थे विदूर कुटी के सामने भागी रधी गंगा तड़ पर हर साल मेला लगता है इस मेले में करीम एक लाख श्रधालू ने अपना डेरा चमा लिया प्रशासन ने गंगा तड़ पर बारा नाव और गोथा कोरी की टीम भी तैनाब कर रखी है गंगा सनान मेले पर विदूर कुटी गंगा तड़ पर हर साल यहाँ पर लाख श्रधालू पहुच कर गंगा सनान करते हैं इसे के मदे नजर पुलिस के शासन पूरी तरह अलर्ट है इसका महत्व यह हमारा हिंदू धरम में बहुत पहले से चलता रहा है कि दारनगर गंज महात्मा पिदूर जी की तपों भूमी है यहां पे हर साल की भाती इस साल भी अभ्याय मेला समारो है और कुछ चुटे घाठा और भी है जो पूरे विदूर में है उन पर भी इस्तान है और इस सब्मंद में पर्याप व्युस्था की लिए है जनपत बिजनौर के अबजलगर शेत के गगाए जनपत बिजनौर के अबजलगर शेत के गगए है और इसके अनावा पर पुलिस लाइन से अतिल्स पोर्स और प्यसी का भी डिप्यामेंट किया है जनपत बिजनौर के अबजलगर शेत के गाउं शेरगर में एक चलती कार नाग लगने से अफराग सफ्थी मत गई देखते ही देखते गाड़ी धूदू कर जलने लगी सूशना पर दमकल की गाड़ी मौके पर पहुची मगर तब तक कार पूरी तरह जल चुकी थी आग का कारण वाइरिंग में शौर्ट सरकिट होना बताया जा रहा है जस्पूर उत्रखन के गाउं पतराम निवासी देवेंडर और कुल्दी अपनी नई कार में बैटकर दली से वापस अपने घर लोट रहते जैसे ही वो अफजलगर के गाउं शेरगर पहुचे वैसे ही गारी की वाइरिंग में शौर्ट सरकिट हुआ और कार में आग लग गई घबराई देवेंडर और कुल्दी तुरन कार से उतर गए मौके पर मौजूद लोग आग पर काबू पाते लेकिन तब तक आग ने पूरी तरह अपनी कार को चपेट में ले लिया था सूचना पर सीयो प्रपेशरंकर कनुजिया और प्रभारी निरिक्षक राजेट सिंग सोलंकी ने गटनास्तल पर पहुच कर निरिक्षन किया कुल्दीर के एक सकता बाद शादी है इसके चलते वाद दिली से घर लौट रहा था और इसी धंतेरस पे उसने यह गारी खरी दी थी पुलिस मामने की जाच में जुटी है ले रिपोर्ट न्यूस 29 इंडिया अब एकी खबरों में बस इतना ही लगातार खबरों के लिए बने रहे न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारी में देश